Good morning everyone, maths study channel में आपका स्वागत है। आप छात्र छात्राओं के डिमांड पर क्लास इलेवेंथ के trigonometry से related first chapter measurement of angles से हम क्लास इलेवेंथ का लेक्चर शुरू कर रहे हैं। तो आइए आज देखते हैं first lecture, introduction of angles and its measure. आइए पहले रिकॉल कर लें कि trigonometry है क्या। तो जैसा कि आपने class 10 में पढ़ा होगा कि trigonometry जो है टू ग्रीक वर्ड्स से मिल करके बना है, जिसमें से फर्स्ट ग्रीक वर्ड्स है आपका ट्राइगन और दूसरा जो ग्रीक वर्ड्स है, सेकंड ग्रीक वर्ड्स है मेट्रॉन। ट्राइगन मीन्स होता है ट्रायंगल और मेट्रॉन मीन्स होता है measurement. तो हम ये कह सकते हैं कि trigonometry means the science of measuring triangle, so it may be defined as, यानी trigonometry का अर्थ हो गया ट्रायंगल को मेजर करने वाला साइंस। तो हम इसको डिफाइन कर सकते हैं the branch of mathematics which deals with the measurement of the sides and the angles of a triangle and the problems related with angles is called trigonometry. अब आप इसको राइट डाउन कर लें, तो फिर इसके बाद हम लोग जानेंगे कि एंगल क्या होता है trigonometry में और कैसे हम पॉजिटिव और निगेटिव एंगल्स को पहचानेंगे। जैसा कि आप गिवन डायग्राम में देख रहे हैं इस डायग्राम में दो रेज ओ ए और O B common end point O पर एक दूसरे से मीट कर रहा है। और आपने जो है class 9 की ज्योमेट्री में पढ़ा था कि geometrical figure formed by joining of two rays at a common end point is called an angle, and that common end point is called vertex of that angle. तो इस फिगर में रे ओ ए और ओ बी एक दूसरे से पॉइंट ओ पर मीट कर रहा है, तो पॉइंट ए ओ को बोलेंगे हम वर्टेक्स। और इसमें जो ओरिजिनल रे ओ ए था वो उसको बोलते हैं हम लोग इनिशियल साइड, और जो रिवॉल्विंग रे ओ बी है उसको बोलते हैं टर्मिनल साइड। अब class 9 के ज्योमेट्री में जो एंगल का डेफिनेशन है उसमें और trigonometry में एंगल का जो डेफिनेशन है उसमें दोनों में काफ़ी अंतर है। तो आइए देखते हैं कि एंगल का डेफिनेशन क्या होगा। An angle is considered as the figure formed by rotating a given ray about its initial point. यानी जब किसी रे को उसके इनिशियल पॉइंट से हम रोटेट करेंगे, अब उस रे का रोटेशन क्लॉकवाइज भी हो सकता है और एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है। तो उस रोटेशन के बाद जो फिगर फॉर्म होगा उस फिगर को हम लोग एंगल कहेंगे। अगर उसका रोटेशन एंटी क्लॉकवाइज होता है तब जो आपका एंगल बनेगा वो एंगल पॉजिटिव होगा, और अगर क्लॉकवाइज रोटेशन होता है तब जो एंगल बनेगा तो वो एंगल आपका निगेटिव होगा। यानी हम दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हैं, in other words an angle is the amount of rotation of a revolving line with respect to a fixed line. यानी किसी फिक्स्ड लाइन के इनिशियल पॉइंट से अगर कोई लाइन जो है रोटेट होता है तो उसके रोटेशन से जो फिगर बनेगा वो फिगर आपका एंगल होगा। The initial position of original ray is called initial side and the final position of the ray after rotation is called terminal side of the angle. और दोनों रे जो है जिस पॉइंट पर मीट करता है उस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं vertex. That means the point of rotation is called vertex and the revolving line is called the generating line और the radius vector.
The angle is denoted by the symbol followed by three capital letters by which middle one denotes the vertex of the angle and the other two points are points on the two sides. यानी एंगल जो ड्रॉ किया जाता है तो ड्रॉ करने के बाद उस एंगल के तीनों एंड्स पॉइंट्स को इंग्लिश अल्फ़ाबेट के कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है, जैसा कि आपके डायग्राम में पॉइंट ए, पॉइंट ओ और पॉइंट बी द्वारा इंडिकेट किया गया है। और जो मिडिल लेटर ओ होता है वो आपको वर्टेक्स को इंडिकेट करता है, तो दैट मीन्स पॉइंट ओ जो है वो एंगल ए ओ बी का वर्टेक्स होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि in the given figure O A and O B are respectively known as the initial side and terminal side of angle AOB and the point O is called its vertex. अब आप इसे राइट डाउन कर लें, तो फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे measure of an angle. Next topic है हमारा मेजर ऑफ एंगल। एंगल के बेसिक कंसेप्ट में हमने पढ़ा था कि एंगल को फॉर्म करने वाला जो ओरिजिनल रे होता है उसको हम लोग बोलते हैं इनिशियल साइड, और जो रिवॉल्विंग रे होता है जो एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज डायरेक्शन दोनों ही डायरेक्शन में मूव कर सकता है उसको बोलते हैं टर्मिनल साइड। तो एंगल के इनिशियल साइड और टर्मिनल साइड के बीच का जो MEASUREMENT होता है उसी MEASUREMENT को हम लोग बोलते हैं मेजर ऑफ एन एंगल। तो यानी हम कह सकते हैं कि the measurement of rotation between initial side and the terminal side is called measure of an angle. अब यहाँ इस डायग्राम में OA और OB दो रेज है, जिसमें से रे OA जो है वो आपका इनिशियल साइड है और रे OB जो है वो आपका टर्मिनल साइड है। तो अगर टर्मिनल साइड का रोटेशन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा तो उस स्थिति में पॉजिटिव एंगल बनेगा। तो ये एंगल आपका जो है पॉजिटिव एंगल होगा। और अगर रे ओ बी का यानी टर्मिनल साइड का रोटेशन अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा तो उस स्थिति में निगेटिव एंगल बनेगा। तो ये आपका हो गया पॉजिटिव एंगल और ये आपका हो गया निगेटिव एंगल। तो आइए देखें कि पॉजिटिव एंगल और निगेटिव एंगल किसको कहेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक आपका हो गया positive angle and negative angle. If the rotation of revolving line is in the anti-clockwise direction, then the angle is said to be positive angle. But if the rotation of revolving line is in clockwise direction, then the angle is said to be negative angle. यानी जो रिवॉल्विंग लाइन होगा, अगर वो लाइन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा तब आपका पॉजिटिव एंगल बनेगा, और अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा तब आपका निगेटिव एंगल बनेगा। अब इसी कंसेप्ट के आधार पर हम लोग आर एस अग्रवाल की मैथ्स बुक में प्रोटेक्टर और रूलर की मदद से डिफरेंट डिफरेंट पॉजिटिव और निगेटिव एंगल्स को बनाना सीखेंगे। तो आइए देखते हैं कि कैसे हम पॉजिटिव और निगेटिव एंगल को प्रोटेक्टर की मदद से ड्रॉ करेंगे।
फर्स्ट क्वेश्चन है using protractor draw each of the following angles, जिसमें से पहला एंगल है 60 डिग्री और दूसरा एंगल है 300 डिग्री। तो 60 डिग्री का एंगल प्रोटेक्टर से ड्रॉ करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक स्केल से लाइन खींचेंगे, ओ ए, ये लाइन हो गया और इसका नाम हम ओ ए रख देंगे। और इसके पॉइंट ओ पर प्रोटेक्टर की मदद से 60 डिग्री का एंगल बनाएंगे। हम इसको जो है स्केल की मदद से कर रहे हैं, आप इसको प्रोटेक्टर की मदद से करेंगे।
स्केल आपका जो है 60 डिग्री जब शो कर रहा है तो इसको ज्वाइन कर देंगे हम। और 60 डिग्री का एंगल जो है आपका पॉजिटिव एंगल है, तो रिवॉल्विंग लाइन यानी जो टर्मिनल साइड होगा उसका रोटेशन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। तो 60 का जो आर्क हम बनाएंगे उस आर्क का रोटेशन इंडिकेट करने के लिए एरो साइन जो है हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में डालेंगे। इस तरह से हमारा 60 डिग्री का एंगल कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हम 300 डिग्री का एंगल हमें फॉर्म करना है। तो 300 डिग्री का मतलब हुआ 360 माइनस 60। तो एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन में 360 का एंगल बनता है। तो 360 के एंगल में से अगर हम 60 डिग्री का एंगल अगर हटा दें तो 300 डिग्री का एंगल बन जाएगा। तो आपके पास जो अवेलेबल प्रोटेक्टर है वो 180 डिग्री का होगा। तो पहले हम क्या करेंगे कि निगेटिव 60 डिग्री का एंगल बना देंगे, तो जो रिमेनिंग एंगल हमारा बचेगा वो 300 डिग्री का हो जाएगा। अब इसके लिए भी हम क्या करेंगे कि स्केल की मदद से एक लाइन ओ ए ड्रॉ करेंगे और पॉइंट ओ पर प्रोटेक्टर की मदद से 60 डिग्री का एंगल बना देंगे और 60 वाले पॉइंट को स्केल से ज्वाइन कर देंगे और इस लाइन का नाम ओ भी लिखेंगे। अब हमें 300 डिग्री का एंगल बनाना था, तो इस एंगल के जो रिमेनिंग पार्ट्स हैं यानी जो रिफ्लेक्स एंगल ए ओ बी है वो आपका 300 डिग्री हो जाएगा। चूँकि कंप्लीट रिवॉल्यूशन में आपका 360 डिग्री का एंगल बनता और 60 को बना करके उसमें से अगर हम माइनस कर देंगे तो हमारा 300 डिग्री बन जाएगा। तो अब टर्मिनल साइड यानी जो रिवॉल्विंग लाइन है उसके रोटेशन को हम एरो साइन से इंडिकेट करेंगे। आइए देखते हैं कैसे इंडिकेट होगा। एंगल फॉर्म करने के बाद जो टर्मिनल साइड होगा उसके रोटेशन को इंडिकेट करने के लिए, चूँकि 300 डिग्री का एंगल पॉजिटिव एंगल है तो टर्मिनल साइड जो होगा उसका रोटेशन जो है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। तो आर्क जो है 300 डिग्री का जो हम फॉर्म करेंगे तो उसको जो है टर्मिनल साइड के साथ एरो साइन यूज करेंगे और उसके अंदर 300 डिग्री मेंशन कर देंगे। ये आपका 300 डिग्री कंप्लीट हो गया। अब आइए देखते हैं कि निगेटिव एंगल को कैसे फॉर्म करेंगे प्रोटेक्टर की मदद से। क्वेश्चन है, using a protractor draw each of the following angles. First है माइनस फोर्टी डिग्री और सेकंड है माइनस फोर हंड्रेड डिग्री। तो माइनस फोर्टी डिग्री जो है आपका निगेटिव एंगल है।
तो minus forty degree negative angle fourth quadrant में होगा। इसका अर्थ ये है कि इसका जो टर्मिनल साइड होगा वो फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। तो इस एंगल को फॉर्म करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्केल की मदद से इनिशियल साइड ओ ए ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए एक स्केल लेंगे, स्केल से लाइन ओ ए ड्रॉ करेंगे और initial point end point O पर हम 40 डिग्री का एंगल प्लॉट करेंगे प्रोटेक्टर की मदद से। 40 डिग्री पर पॉइंट को ज्वाइन कर दिया गया। इस तरह से आपका 40 डिग्री का एंगल बन गया। और 40 डिग्री का एंगल चूँकि निगेटिव एंगल है तो टर्मिनल साइड जो होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट होगा। तो रोटेशन को इंडिकेट करने के लिए हम एरो साइन का यूज करेंगे। माइनस फोर्टी डिग्री जो है निगेटिव एंगल था, तो इसमें टर्मिनल साइड का रोटेशन जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। तो हम एरो साइन को जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इंडिकेट करने के लिए टर्मिनल साइड के पास एरो साइन यूज करेंगे और फिर इसमें जो है माइनस फोर्टी डिग्री मेंशन कर देंगे। इस तरह से हमारा माइनस फोर्टी डिग्री का एंगल कंप्लीट हो गया। अब हमें माइनस फोर हंड्रेड डिग्री का एंगल बनाना है। तो minus four hundred degree means हुआ minus three hundred sixty plus forty. तो minus four hundred degree equals to minus three hundred sixty plus forty degree. तो जब हम एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेंगे तो हमारा 360 बन जाएगा। और फिर अगर हम 40 डिग्री का एंगल और उसमें हम इंक्लूड कर देंगे तो माइनस फोर हंड्रेड डिग्री बन जाएगा। तो आइए देखते हैं कि स्केल से हम और प्रोटेक्टर की मदद से माइनस फोर हंड्रेड डिग्री का एंगल कैसे बनाएंगे। स्केल से जो है फर्स्ट ऑफ ऑल हम इनिशियल रे ओ ए ड्रॉ करेंगे और उसके पॉइंट ओ पर माइनस फोर्टी डिग्री का एंगल प्रोटेक्टर की मदद से बनाएंगे। अब जैसा कि हम जानते हैं कि वन कंप्लीट रिवॉल्यूशन में 360 डिग्री का एंगल फॉर्म होता है। तो अब हम जब एरो को इंडिकेट करेंगे तो पहले एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन दिखाएंगे और एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन के बाद टर्मिनल साइड जो है फिर 40 डिग्री एंगल मूव करेगा। तो हम एरो के लिए जो आर्क ड्रॉ करेंगे वो लाइन ओ ए से शुरू होगा।
को हम लाइन ओ ए से ड्रॉ करना शुरू करेंगे और टर्मिनल साइड हमारा ओ बी था, तो एक कंप्लीट रिवोल्यूशन के बाद 360 हमारा बन जाएगा। तो फिर हम आर को मूव करके लाइन ओ बी तक ले जाएंगे और यहाँ पे एरो साइन मेंशन कर देंगे और इस तरह से हमारा 400 डिग्री कंप्लीट कीजिए। आप नोट कर लें और तब हम लोग प्रैक्टिस प्रॉब्लम इस पर बेस्ट प्रैक्टिस के लिए लिखेंगे। ये रहा आपका सिमिलर प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस, आप इसे प्रैक्टिस के लिए राइट डाउन कर लें। अगले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे the system of measurement of angles. Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel.